हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको स्प्रिंग समर फॉल विंटर स्प्रिंग यह मूवी एक्स्प्लेंग करने वाला हूँ यह 2003 की मूवी है और इसके आयम डिप्रेटिंग 8 है यह मूवी गौतम बुद्ध के मैसेज पर डिपेंडन है जैसे इस मूवी के नाम में अलग-अलग वेदर है उसी की दरा लाइफ है इस मैसेज को यह मूवी हमें कहती है इस मैसेज के साथ बहुत सारा अच्छे चीज़े हमें इस मूवी से पता चलती है तो चलिए शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है स्प्रिंग सीजन में हमें एक लेग दिखता है और उसके बीच में एक हट बनी होती है यहाँ 2500 रहते है, एक बड़ा मंक और एक चोटा मंक बड़े मंक को हम मास्टर कहेंगे और चोटे मंक को हम मंक ही कहेंगे फिर हमें इन दोनों का रूटीन दीता है मंग को मास्टर उठाता है और ये दोनों बोट में बैट कर फिर से पहाडी में जाने के लिए रेडी हो जाते है जब भी इने जड़ी पूटी लगती है तो ये पहाडी में जाते है आज भी वो वहाँ जा रहे होते है मास्टर मंग को कहता है कि वहाँ तुम सावदान रहना यहाँ बहुत सारे साप होते है अब यह छोटा मंग किसी भी जीस की फिकर ना करते हुए इस माउंडन पर आ जाता है जब यह जोडी पूटिया वो पिक अप कर रहा होता है तभी वहाँ एक साव आ जाता है यह उसे देखता है और उसे डरता नहीं उसे हाथ में लेटा है और बाजो में फेक देता है चलते चलते फिर वो एक पहाडी पर आ जाता है वहाँ गौदम बुद्ध के एक बड़ा सा स्टैचू बना हुआ होता है उसके साइड में वो खड़ा हो जाता है और फिर पूरे नेजर को दिखता है उसका जो छोटा सा व्यूपॉइंट है उसे ही एंजॉय करता है इसका जो छोटा सा viewpoint है यही वो दीखता है और scenery को enjoy करता है आप इस point को याद रखी है और movie के last में हम फिर से इसपराएंगे इस छोटे लड़के का अब काम हो गया है तो फिर से वो बेव पर आ जाता है अपने master के साथ अपने hut तक आ जाता है वो अपने master को कहता है कि आज माने बहुत सारी जड़ी बूटिया लाई है तो बहुत ही खुश होता है अब यह दोनों अपने hut किया मेटते हैं और इस जड़ी बूटियो को review करते है master कुछ पत्ति देखता है और उसे कहता है कि यह poisonous है अगर तुमने इसे खाया होता तो तुम मर जाते है यह चोटा बंग कहता है यह तो same दीखते है मुझे कैसे पता चलेगा वो कहता है कि कुछ चीज़े इस nation में same दीखती है पर यही चीज़े तुमें बचा भी सकती है और मार भी सकती है फिर वो उसे difference बदता है इस पोधों के जो ages होते है उस पर वाइड कलर का एक age बनाया होता है अब अगले कुछ scenes में हमें बच्चा खेलता हो दिखता है सोता हो दिखता है वो ही hangout गरता हो दिखता है पर अब वो बोर हो जाता है उसके बाद वो बोर्ट निकलता है और फिर से वो जंगल में जाना चाता है वो mountain फर आ जाता है वो एक चोटा सा lake होता है जहां fish होता है वो एक door लेता है और इस fish को एक चोटा से पत्तर से बाढ़ देता है यह fish सफर कर रहा है यह देखकर उसे मज़ा आता है इसके बाद वो frog लेता है उसके साथ भी यही करता है एक साप लेता है और उसके साथ भी यही करता है यह जो भी सब वो कर रहा होता है यह उसका master देखता है master उसे वहाँ कुछ भी नहीं बोलता रात में चोटा मंग सुआ होता है मास्टर फिर चुपचप उसके पास जाता है एक बड़ासा पत्थर उसने लाय हुआ होता है इस पत्थर को इस बच्चे से वो बांद देता है नेकजिन सुभाई बच्चा जब उठता है उसे चलने में तकलीफ होती है उसे बहुती दर्थ हो रहा होता है मास्टर बोलता है कि तुमने भी तो उन एनिमल के साथ यही किया था उन्हें भी तो दर्थ होगा वो उसे फिर सजा देता है उसे कहता है कि तुम जाओगे और उन एनिमल को तुमने जो रिस्टिक कर दिया था उन्हें बंदा दिया था उनको तुम छोड़ कर आओगे अगर वो मर गे होंगे तो इस पाप का बोज हमेशा तुमारे दिल पर रहेगा ये पत्तर पहन कर ही उसे ये सब करना होता है क्योंकि ये पार्ट ओप पनिश्मेंट होता है वो फिर बॉर्ण में जाकर फिश को डूनता है फिश का पत्तर वाहस निकलता है पर फिश मर चुका होता है इसके बाद वो फ्रॉक के पास आता है फ्रॉक का पत्तर निकलता है और फ्रॉक जिन्दा होता है उपर जाता है और जब साप को देखता है तो साप मर चुका होता है यह देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है और वो रोने लग जाता है यह एक छोटा बच्चा है और इसकी दिल में यह बात हमेशा से रहेगी इसके मास्टर का जो प्लान था वो सक्सेस्फुल हो गया यह कभे भी अभी इस चीज़ को नहीं भूलने वाला अभी सीजन यही खतम हो जाता है और हमें एक नया सीजन दिखाए गया है यह समर है यह जो छोटा लड़का था अवे बढ़ा हो चुका है यह फेसे चलते चलते एक पहाड़ी पर आता है और बुद्ध के मूर्ती के पास खड़ा हो जाता है यह मूर्थी अब और एक high point पर है यहाँ से जब वो view दिखता है तो उसे बहुत सारी चीज़े अब दिखती है दूर से उसे एक लड़की और उसकी मदर आते हुए दिखती है यह लड़की और उसकी मदर इस master से मिलने आये हुए होती है यह जो लड़की होती है इसे एक बिमारी होती है यह हमेशा सफर करती है पर इस बिमारी का इलाज पता नहीं पड़ता इसलिए अब वो master के पास आये है master इसका इलाज करेंगे इसके लिए मदर उसे यहाँ लेकर आई है monk फिर उनके पास जाता है उन्हें greet करता है उन्हें पोट के आ लेकर आता है जब वो लेक पार कर रहे होते है तब मदर उससे पुछती है क्या मेरी बेटी ठीक होगी वो फिर उसे एक ज़ाड के पास लेकर आता है वो कहता है कि यह 300 years पुराना ज़ाड है जब तुमारे बेटी आ से जाएगी तो इतने ही healthy हो जाएगी रात में यह लड़की उसके मदर यही सो रहे होते है रात में हमें दिखता है कि यह monk उस लड़की को देख रहा है इसे उसके ब्रदी attraction हो रहा है जब next जाता है तो यह mother master से पुछती है कि क्या यह ठीक हो जाएगी master कहता है कि इसकी जो soul है वो सफर कर रही है इसकी suffering जब खतम हो जाएगी तो यह भी ठीक हो जाएगी इसकी body फिर से healthy हो जाएगी इस लड़की की mother गेती है कि प्लीज इसका खयाल रखना और फिर से वो जहाँ से आई थी वहाँ लोट जाती है इस लड़की को वही वो छोड़ जाती है थोड़ी दिर बाद यह लड़की वरांडे पर बेठे हुई होती है फिर वहाँ बारिश आती है तो यह monk छाती जिसी कटोरी लेकर उसे cover करता है नेकसिन में जब एक कपड़े चेंच करी हुथी है तो यह monk वहाँ आ जाता है उसे थोड़ा सा गलत लगता है और एक डोर वो बन कर लेता है नेकसिन में हम देखते हैं एक सैचू पर वो लड़की बेठी हुई हुए हुथी है यह वहाँ उसके पास आता है और कहता है कि master इसमें बेठने के लिए allow नहीं करते फिर यह अंदर आ जाती है बहुत दखी चुमूर्ती होती है उसके पास वो आती है और pray करने लग जाती है थोड़ी देर बाद pray करते हुए वो ही वो सो जाती है मंग फिर अंदर आता है वो जब उसे देखता है तब उसे चादर से कवर कर देता है वो उसे देख रहा होता है और उसे फिल करने लग जाता है यह लड़ी जा जाती है और उसे एक slap मार देती है इसे अब बहुत ही बुरा लग रहा होता है तो प्रेअरे करने लग जाता है ये लड़की उसे हाथ लगा रही होती है तो वहाँ master आ जाता है master जब आता है तो ये लड़की वहाँ से चली जाती है master उसे पुछता है कि इस वक तुम क्यों pray करे हो पर वो pray करना continue करता है निक्स दिन जब आता है तब बोट में ये मंग होता है ये उस लड़के को पुछता है कि क्या तुम मेरे साथ चलोगी फिर ये दोनों मौंडन पर आ जाते है जो पॉंड था यहां वो आ जाते है ये लड़की फीश पकड़ने के ट्राय कर रही होती है पर ये पकड़ने पारी होती मंग उपर से उसको अबज़र कर रहा होता है और पॉंड में गिर जाता है उसके लिए फिर फिश पकड़ता है और उससे दे देता है वो फिर से उसे हाथ लगाने की कोशिश करता है पर उसे उस जटक देती है रात में मंग उससे देख रहा होता है पर जब वो आख अपनी खोलती है तो ये side change कर लेता है दूसरी side पर उस होता है यानि कि उससे देखना पाए इसके अगले दिन master इस लड़की के लिए एक दवा बनाता है ये दवा उसे देखर कहता है कि इससे तुम्हारा mind clear होगा पॉट में मंग अपनी जो बोट होती है उसे गोलगोल फिरा रहा होता है वहाए लड़की भी होती है वो फिर पानी में गुच जाता है ये लड़की हट के किनारे पर होती है तो वहाँ वो पोज जाता है वो उसे पानी में गिरा देता है वो फिर उसे बोट में बेठा कर फिर से जंगल में लिकर जाता है यहां यह दोनों अब intimate हो जाते हैं जब वो फिर से घर आ रहे होते हैं तो यह लड़की के पेर दुखने लग जाते हैं यह फिर उसे अपने कंदे पर उठा लेता है अब यह अपने बोज के साथ उसका भी बोज उठा रहा है उसकी responsibility रह रहा है यही सीन यहां represent करता है जब रात होती है तो इस लड़की के पास हो आ जाता है फिर से वो दोनों intimate हो जाते है नेक सिन में हमें दिखता है कि बारिश हो रही होती है और यह लड़की फिर से उसी statue पर बेटना चाती है तो इस बार यह monk उसे allowed करता है उसके लिए इस statue का location भी वो change कर देता है जिस rules से वो पहले जी रहा था इस rules को अब वो उसके लिए बदल रहा है नेक सिन में master hut के बाहर बेटा हुए होता है इस दोनों को वो मस्ती करते हुए देखता है इसे इसमें objection नहीं होता वो भी इन दोनों को देखकर खुश होता है और फिर यह monk और यह लड़की एक hill पर दोनों बेटे हुए होते है यह monk उसे पूछता है कि क्या तुम record हो चुकी हो वो कहती ही कि हाँ अब मैं record हो चुकी हो उसे कहता है कि अब मैं imagine में नहीं कर सकता तुमारे बिना रहना मैं थोड़ी देर भी तुम से अलग रहा तो मैं पागल हो जाता हूँ हमें यहाँ एक शू में वो दो fish डालते हो दिखते है यह एक romantic gesture उने लगता है पर यह represent करता है कि उनका view कितना छोटा हो चुका है अब वो pond का खैल नहीं करे लेक का खैल नहीं करे पर एक शू में वो सिमित हो चुकी है यह एक black shoe है और इस shoe को भी आब याद रखिए movie के last में इसके बारे में हम बात करेंगे फिर से जब रात होती है तो इस दोनों lake में आ जाते है boat पर ही वो intimate हो जाते है जब सुपह होती है तो यह monk उटता है यह इन दोनों को इन boat में पाता है वो इस boat को उसके पास बुलाता है और यह boat sing करने के लिए इसमें एक hole बना देता है यह दोनों डूपने जब लग जाते है तो बेज जग जाते है monk फिर अपने master से माफी मांगता है वो कहता है कि मुझे माफ कर दो मैंने जो भी किया वो गलत किया है master से कहता है कि यह nature है जो भी होता है वो अपने आप ही हो जाता है इसमें तुम्हारी कोई भी गल्दी नहीं है वो फिर लड़की से पुछता है क्या तुम अब ठीक हो चुकी हो और कहती है कि हाँ अब मैं ठीक हो चुकी हो तब ये मास्टर अभी इस लड़की को फिर से उसकी मदर की हाँ भेज देने वाला होता है मंग कहता है कि नहीं मैं इसकी मेना नहीं जी सकता पर मास्टर उसकी मानने नहीं वाला होता मास्टरों से कहता है मास्टरों से कहता है कि तुम्हारी जो हवस है इससे तुम किसी चीज को मास्टरों से कहता है कि तुम्हारी जो हवस है जब रात होती है तो उसे नीन नहीं आती वो फिर बुद्ध की मूर्थी अपने बैग में रखता है वहाँ से अब चला जाता है अब हमें इसके बाद नेक सीजन दिखता है यह फॉल का सीजन होता है मासरे दिखता है और और भी थोड़ा सा बुड़ा हो चुका है अपना जो रूटीन चलता है वैसे हो चलने देता है उसने खाने के लिए गाउ से कुछ चीजन आयो हुए होती है वह आएक पेपर होता है जिसमें हो देखता है कि एक आदमी ने उसके वाइफ को मार डाला है यह हमारा वही मंग है जो यहाँ से भाग कर चला गया था जब है गया था तो यह 18-19 साल का था अब वो 30 साल का हो चुका है इसी मंग ने उसके जो वाइफ है यानि कि वो लड़की इसको उने मार दिया है अभी हमें फिर से लेक में आता हो दिखता है वो शोर के पास आता है और यह मंग उसे लेने के लिए आता है मास्टर फिर उसके पास बेटता है वो उसे पूछता है क्या अब तक तुमने जो लाइफ जी है वो हैपी थी तुम्हारे life के वारे में मुझे कुछ interesting बताओ मंग कहता है कि छोड़ी तू मुझे से बात मत करो master कहता है कि यह world जो था तुम्हारे लिए painful था यह pain तुम्हें क्यों हुआ है यह मुझे बताओ फिर वह कहता है कि उस लड़की ने मुझे पर cheat किया था वो एक दुसरे आदमी के साथ भाग गई थी, इसलिए उसने उसे मार दिया है, वो बोलता है कि वो इससे कैसे कर सकती है, उसने मुझे कहा था कि वो उससे प्यार करती है, और हमेशा मेरे साथ ही रहेगी, मैं उससे faithful था, फिर यह master से कहता है कि मैंने तुम बोला था, यह जो world है, चाहा humans रहते है, इसमें हमेशा तुमारी पास जो भी valuable चीज़े, यह दुसरे लोगों को भी चाहिए होती है, तुमें इतना attached तुमारी चीज़ से नहीं होना था, यह अभी भी उसकी सुनने रहा होता, उसके मन में चल रहा होता है, कि वो ऐसा कैसे कर सकती है, इस man ने बुद्ध की मूर्ति लाई होती है, जो वो लेकर गया था, उसने अब वो फेर से लोटा दी है, यह man बहुत डिस्टरब हो चुका है, उसे क्या करना है समझ में नहीं आ रहा है, वो अपने master से help मांगता है, जब यह बुद्ध के बास बेठा हुआ होता है, तो अपने face पर एक कागत लेता है, और अपने आपको चोक करना जाता है, यह सुसाइर कर रहा होता है, जब उसका master उसकी आवाजे सुन लेता है, तो वो अंदर आ जाता है, उसे एक काठी से बहुत मारता है, उसे वो बचा लेता है, पर उसे डोर से बान देता है, और लटका भी देता है, उसकी गल्दी की उसे सजा वो दे रहा होता है जिस डोर से इस master ने mang को बांदा हुआ होता है उस डोर को भी उसने heat कर दिया होता है जिसे वो थोड़ी देर बाद तूठी जाए जब यह सब हो रहा होता है तब master अपना जो वरांडा होता है उस पर एक pen से बहुत सारे अक्षर लिखता है उनके language के सब alphabets वो वहाँ लिखतेता है यह mang फिर टोर से जब free हो जाता है तब जिस knife से अपनी wife को उसने मार दिया था उसी knife से वो अपने बाल काड लेता है वो फिर जब बाहर आता है तब उसका master से कहता है कि मैंने जो भी अप letter लिखे है यसे अब तुम knife से carve करोगे जब तुम ये कर रहे होगे तो तुमारे अंदर का जो भी anger है वो तुम बाहर निकालोगे जब ये mang ये खतम करेगा तब तक उसके अंदर की जो भी agony है जो भी वो pen महसूस कर रहा है वो सब खतम हो जाएगा ये mang फिर देखता है कि वहाँ दो police officer आ चुके है उन्हें लेने के लिए master जाता है master फिर उन्हें lake तक लेकर आता है mang के बास knife होती है तो वो register कर रहा होता है master in direct 2 को कहता है कि मैंने तुम्हें job दिया है ये इसे खतम करने दो उसके बाद तुम इसे लेकर जा सकते हो ये police भी इसके लिए मान जाते है इस काम के लिए पूरी रात लगने वाली होती है जब ये सब हो रहा होता है तो direct 2 बोर हो जाते है एक सोडा कैन इस लेक में होता है उसे शूट करने लग जाते है वो अपना निशाना साथ नहीं पाते फिर master एक छोटा सा पत्थर लेता है और दोसे इस scan को मारता है ये read 2 देखकर हैरान हो जाते है रात भर ये carving का का काम ये मंग करता रहता है जब सुभा होती है तो यहाँ सो गया होता है फिर जो master है इस सब चीजों को साफ करता है और वहाँ paint करने लग जाता है जो police होते है इनको भी ये काम देता है police को इसने बता होता है कि इससे मन की शान्ती प्राप्त होती है इन police को भी इसकी जरूरत है इन police के साथ वो चला जाता है थोड़ा वक्त अब गुजर जाता है ये जो मंग है इसकी vision अब धुन्नी पढ़ने लग गई है ये अब old message करने लग गया है अब उसे पदा चल जाता है इस दुनिया से जाने का अब उसका time आ चुका है अपने सब कपड़े वेगरा वो बुद्ध की statue की याद छोड़ कर एक boat में बेट जाता है इस boat में बेटने के बाद पेपर से वो अपने खुद को support करता है ये उनकी वीदियो होती है जब भी मंग को मरना होता है तो इस पेपर को वो उस खुद पर लगा दे और खुद को मार डालते बुद्ध फिलोसी में कहा गया है कि आत्मा अमर है तो इसलिए अब वो सिर्फ अपने शरीर को त्याग रहा है ये हमेशा meditation करते है अब ये मर भी रहा है पर फिर भी इसे पेन नहीं हो रहा जिस बोट में वो होता है इस बोट को भी वो डुबा देता है यहाँ सफो के ढोकर वो अब मर जाता है इसके पाथ हमें next season दिखाये गया है ये winter है जो मंग था जो जेल में चला गया था वो बढ़ा हो चुका है अब वो अपने 40s और 50s में है ये फिर से उस लेग में आता है पर अब ये लेग जम चुका है जब वो हट के अंदर आता है तो वहाँ candle से गरा जलाता है जहाँ master मर चुका था वहाँ वो बोट में मोती होते है ये मोती master के soul को रिप्रेजेंट करते है इसको फिर एक red cloth में वो लपेट लेता है और अपने साथ वो लेकर आता है वो फिर mountain पर चड़ता है वहाँ का जो pond था वो भी freeze हो चुका है ये फिर ice से एक गोदम बुद्ध की मोर्ती बनाता है जब भी कोई मर जाता है तब उसके लिए बोद्ध की मोर्ती वो बनाते है इस मोर्ती के forehead में वो वो कपड़ा और वो मोती दोनों रग देता है इस जमे हुए lake में वो एक छोटा सा होल बनाता है जिससे वो पानी भी सकता है जब वो master के drawer वेगरा देखता है तो वहाँ उसे एक book मिलती है इस book में सब exercise के आसन वेगरा दे होते है फिर हमें इन सब exercise को वो practice करता हो दिखता है उसे भी अपने master जैसा बनना है यह जो master था इसके पास अनू की power थी उसकी जो board थी उसे सिर्फ अपने हाथ से वो चला भी सकता था रोग भी सकता था उसे वो control कर सकता था master की तरह ही mank को बनना है तो यह सब वो practice करता है एक दिन फिर हमें दिखता है कि एक औरत वहाँ आती है उसके पास एक बच्चा होता है उसने अपने face को cover कर लिया होता है उसके जो हला थे वो गलत है इसलिए इस बच्चे का वो खयाल नहीं कर सकती उसे अब यहाँ छोड़ देने वाली होती है इसलिए उसने अपने face को cover किया होता है उसके बच्चे से उसके attachment ना जुने इसलिए भी वो करती है भगवान के पास वो आई हुई होती है और जो कर रहे ही वो गलत है इस shame की वज़े से भी उसने अपना face cover किया होता है जब रात हो जाती है तब आउरत इस बच्चे को छोड़ कर वहाँ से जा रही होती है हमने देखा था मंग ने अपने पानी बिने के लिए एक होल बनाया था इस होल में वो गिर जाती है और वो ही मर जाती है अब हमें देखता है इस season जो था वो change हो रहा है जो पर्फ था वो पिगल रहा है मंग ने अपने master की जो statue बनवाई थी जो red cloth में wrap करकर जो purse रखे थे वो भी अब इस पानी के साथ पह रहे है जो master की soul है ये एक black shoe होता है जहाँ वो मर चुकी होती है वो भी वो बुद्ध की एक statue लगा देता है इसके बाद फिर हम देखते है कि एक बड़ा सा पत्थ है ये मंग अपने आपको लगाता है अपने आपको इसने बांदा हो होता है और एक गौतम बुद्ध की मूर्दी लेता है इस मूर्दी को लेकर पहाड वो चड़ता है बहुत सारी मुस्विपोतों से ये गुजर कर ये पहाड चड़ रहा होता है उसके पेर से खुन में आने लग जाता है पर फिर भी वो चड़ दे ही जाता है ये चड़ते चड़ते एक बड़े से पहाड के आ आ जाता है जब इस पहाड के उपर होता है तो उसका लेक बहुत ही छोटा से लगता है जिस पत्तर को अपने खुद से वो बांदा होता है वो चोड़ देता है और वहाँ वो रख देता है गोतम बुद्ध की मूलती उस पर प्रस्तापित करता है संसेट होता है तो यहाँ वो प्रे करता है अब यह जो मंग है यह नेचर को अलग परस्पेक्टिव से देख सकता है जब वो छोटा था तो उसकी वीजन बहुत ही कम थी बहुत ही छोटा सा नजारा वो देख सकता था जब वो बढ़ा हो चुका था तो अलग नजारे को देखता था अलग नजरिये से वो इस जग को देखता था अब यह बहुत ही बढ़ा हो चुका है लाइफ में जो भी सब इसने एक्सप्रियेंस किया है जो भी चीज़े इसने देखी है अब इसे अपने experience के अनुसार ये सब छोटी लग रही है उसका knowledge उसकी समझ सब कुछ बढ़ चुका है अब winter बीच चुका है और spring आ चुका है बहुत सारे साल गुजर चुके है जो छोटा लड़का था वो भी अब थोड़ा सा बढ़ा हो जो शिक्षा master ने अपने monk को दी थी यही शिक्षा ये monk अब अपने शिश्च को दे रहा है हमें फिर देखता है कि यह जो छोटा लड़का होता है वो pond पर आदा है जैसा छोटे monk ने किया था कि fish को एक डोर से बांद दिया था और छोटे से पत्थर से उसे बांदा था उस फिर से हमें गौतम बुद्ध की मुर्दी दिखाए गई है जो बड़े से mountain बरें अब यह सीन आदमी के life cycle को represent करता है जो भी चीजे इस चोटे मंगने की थी वही अब उससा शिश्च भी कर रहा है जो भी सब हो रहा था वो फिर से अपने आपको repeat कर रहा है आदमी जो होता है अपने life में बहुत सारी mistakes करता है उस mistakes से वह सीखता है उसके बाद उसे एक बड़ा perspective मिलता है उसके experience बढ़ते है इस experience बढ़ने के बाद life को अलग तरीके से वह देखने लग जाता है और फिर इससे अपना peace बना लेता है आदमी ने जो भी अपने experience से सीखा होता है वो चो होत रोक सकता था मन जब उसका लड़की के साथ सो रहा था उसके साथ intimate हो रहा था इससे संब कुछ पता था इसे वह रोक सकता था पर उस ने उसके मंग को एक गलतिया करने दी जो भी experience थे वो उसे करने दी है अगर मंग के master ने उसे रोक लिया था तो जो सिज़े उसने की थी वो करने पाता वो जेल में आई जाता और जेल में वापस आने के बाद master जिस way से जी रहा था जो सही way है इससे वो जी नहीं पाता वो अपने horizon को expand नहीं कर पाता हमने movie के first में देखा था कि master अपने monk को एक शिक्षा दे रहा है इसमें उसे कह रहा होता है जो चीज तुमें बचा सकती है उसमें मार भी सकती है जब हमने देखा था कि monk और लड़की इन दोनों में पैर हो चुका था वो दो fish लेते है और एक shoe में रखते है एक black shoe कोता है यह इन दोनों के love को represent करता है पर यही love उसे बरबात करकर रख देता है जब वो जेल में जाकर वापस आ जाता है एक और उसके पास आती है और लड़के को उसके पास छोड़कर जा रहे होती है तभी वो मर जाती है जब वो मरती है तब उसने black shoe पहने होते है जो तरंग रहे होते है एक लड़की ने ही उसे बरबात कर दिया था पर अब इस औरत में उसे जीने के लिए एक goal दी दिया है जो भी उसने सब सिखा है इस चोटे बच्चे को अभूय नॉलेज देगा तो इस तरह से लाइफ के बहुत सारे लेसंस और लाइफ को देखने का एक नया परस्पेक्ट व यह मूवी हमें देखर जाती है जब यह मूवी चल रहे होती है इस मूवी में जो भी नेचर की सीन आते है इससे आदमी जूट जाता है यह मूवी यूटूब पर देखने के लिए अवलेबल है और अगर आपको वक्त मिले तो आपको ज़रू देखनी चाहिए अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूरीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक मूरी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया